कि बेटाओं सबसे पहले हम बात करें आपर तो बहुत सारे अटमिक मॉडल्स भी आगे शुरू से फिर उनमें जैसे सामने एर्र और उनके लिमिटेशन पता चलती गई हमने एक्टम के स्ट्रक्चर को डिफैंड करने के लिए नए नए मॉडल्स सामने आते रहें लोग उनक कि बोर्ड ने कहा कि इलेक्ट्रॉन इसे थुड़ा मॉडिवाई किया और कहा कि सर्कूलर के साथ साथ इलेक्ट्रॉन एलिप्टिकल पार्फ में भी घुमते हैं लेकिन प्रिवेस वीडियो में हमने देखा कि हाईगेंड वर्ड ने अपने प्रिंसिपल से फ्रूब कर दि कि इलेक्ट्रॉन का कोई डेफिनिट पाथ नहीं होता जब डेफिनिट पाथ नहीं होता है तो इसके पीछे का पहले बज़ा दूड़ी गई कैसा क्यों हुआ तो इसकी बज़य यही मिली कि इलेक्ट्रॉन जब रूटेट कर रहा है नीकलिस की चारों तरफ तो इलेक्ट्रॉन पर हम क्लासिकल मेकैनिक्स के रूल्स जो कि न्यूटर्स ब्लॉफ मोशन्स पर बेज दें हम उनको एपलाई नहीं कर सकते ही उके मैटाओ तो सबसे पहले प कि रूल्स कि रूड 우리 है सबस्ट ऊफन है कि जुटस अश्ट्स刜 का रजी युट प्रफ गिस र вполне एनर्जी और स्पीड और वेलोसिटी और माइक्रोइस्कोपिक पार्टिकल्स लाइक एलेक्ट्रोंग एक एप्जम्पल लिया हमने इनके लिए क counting क्लासिकल मेक्निक्स एप्ट लाइ हम नहीं कर सकते हैं है वंके विटाहो इसमा 창्ष नहीं कर सकते हैं कि इसकी एक और बजह बताते हैं आपको याद होगा हमने एक और प्रिंसीपल पड़ा था ले ब्रोगली प्रिंसीपल दी ब्रोगली ने कहा था कि जितने भी मुविंग पार्टिकल होते हैं उनमें वेव नेचर होती है जब क्या आपको पता होगा फिजिक्स में आपने पड़ा है न्यूटन्स लॉफ मोशन्स में हम किसी भी मूविंग पार्टिकल जो मूव कर रहा है हम कहीं भी उसकी वेव नेचर को को कंसीडर नहीं करते हैं गोलो मेंटा आप करते हों कभी न्यूटन्स लॉफ मोशन में वेव नेचर वेरी गूड तो इसी लिए उस क्लासिकल मैकेनिक्स की एक लिमिट है वहाँ पर वेव नेचर को नेगलेक्ट करके फिर वो रूल्स या लॉज एपलाई किये जाते हैं तो इन क्लासिकल मेकैनिक्स की अब वेव नेचर ओफ मूविं पार्टिकल करल्ज तर इस नेगलेक्टेट हर नेग्लेक्ट कर देते हैं तो क्लासिकल मैकिनिक्स में है भी पार्टिकल सबढ़ते हैं और भी व्लोग प्रिंसिपलमाद की यह ब Assistant के केस में डेयब लेंग्लिल हो जाती है या उनकी दीगेचर है ज्मैकेड खेस से अबजर्ब नहीं होती है इसलिए वहां पर सकाव स्यूक्रल सब्सक्राइब मेह ग्यार कर देते हैं लेकिन होती तो है और लैक्टरण जैसे particles के case में जहां wavelength बहुत जादा होगी उस case में हम इसको neglect नहीं कर पाएंगे तो उस case में हम उस पर Newton's log motion भी apply नहीं कर सकते हैं is that clear बेटा इस का मत्सक्राइब मेरे बेटा classical mechanics जहां हम Newton's log motion लगाते हैं जहां पर आपने निकाला है कि अगर initial velocity इतनी है final velocity इतनी है तो बताओ कितनी distance कवर करेगा acceleration क्या होगा वी इस एक फ़स्टु यू प्लस 80 या एस एक जिपस्टु यू टी प्लस आप 80 square यह formula आप यूज करते हो उसमें कहीं भी आप किसी moving particle की wave nature लेते हो किसी wavelength इतनी है बोलो बटाओ इतने question तो इसका मतलब क्या हुआ क्या हुआ कि आपकी classical mechanics इस बात पर dependent है पुरा Newton's law of motions कि वहाँ पर वो पार्टिकल का जो वेव नेचर है उसको नहीं मानते वो उसको तो आप नेगलेक्ट नहीं कर सकते क्योंकि wavelength जो होती है moving particles की वह wavelength is inversely proportional to momentum mass into velocity अगर mass बहुत कम है electron जैसे पार्टिकल का तो wavelength बहुत ज्यादा होगी ना तो आप उसको neglect नहीं कर सकते और neglect नहीं करोगा आप उसे include करोगे अपनी study में तो आप Newton's law कैसे लगा होगे तो न्यूटर्स लो में तो wavelength को लिया ही नहीं गया तो आप पिक्चर क्लियर हो गई है इसका मतलब यह हुआ कि क्लासिकल जो mechanics है वह पूरी तरह से फेल हो गई है इलेक्ट्रॉन जैसे पार्टिकल्स की नेचर को या उसकी एनर्जी या स्पीड से रेटेट स्टेडी को explain करने में इसी लिए यहां पर साइंस की एक नई ब्रांच बराई गई मेकेनिक्स की जिसमें बी ब्रोगली ने हैल्प की बेवनेचर उन्होंने बताई वहां से हाई एंड वर्ग ने हैल्प की जिन्होंने पोजीशन और मूमेंटम की बात बताई कि हम उसको एक जैकली नहीं नाप इस रिलेटेड जो क्वांटिटीज है उनको एक्स्प्रेंट कर सके हम यह आपर नेक्स्ट पॉंट लिखने जा रहे हैं हैंस अन्यू ब्रांच और फिजिक्स और यू कैन से मेकनिक्स इस डैबलब यह डैबलब की गई कॉल्ड क्वांटम मेकैनिक्स इस ब्रांच को नाम दिया गया क्वांटम मेकैनिक्स और यह किसके लिए दी की मेटा क्यों डैबलब की तू एक्स्प्लेइन एनरजी और वेलोसिटी एटसेटरा और माइक्रोइस्कोपिक पार्टीकल्स इनको एक्स्प्रेंट करने के लिए इन्हें बताने के लिए एक नई ब्रांच डैबलब की गई जो कि न्यूटन्स ब्लॉप मोशन्स पर बेज नहीं है तो कि मिटा हो और यह डैबलब किसने की वाई इस डैबलब बाई हाइजेंवर्क पूरा नाम था इनका वर्णर हाइजेंवर्क आपको डबलू लिख सकते हो लास्ट नेम यादकना ज्यादा वेटर रहता है डी ब्रोगली एंड आर्विन श्रोडिंगर 1926 में नोंने यह डैबलब की थी वैसे इयर खास जरूरी नहीं है यादकना बट आप कर सकते हो इन लोगोंने एक नई नहीं मेकनिक्स मनाई जिसका न्यूटन्स लॉव मोसन से दूर दूर तक कोई मतलब नहीं है इस जिन्होंने इलेक्ट्रों की ड्योल नेचर और हाइजेंबर का इस तरह से बेटा क्लासिकल मेकनिक्स का जो हार्ट है जिस पर पूरी इस पूरी ब्रांच का वह इसका भी एक ऐसा है जिस पर यह पूरा क्वांटम मेकनिक्स डिपैंड है जिसके तो हम सारी बातों को explay करते हैं और वह एकक्वेशन बनाया उसमेंम्रार था स्वाड़िंगर का इस लिए उस इक पर दे को स्रॉडिंगर इक्वेशन भी किषदे हैं लेकिन वह वेव किया गया इसलिए को बोलते हैं और जब वेव होगी तो उसकी वेवलेंग्ट भी होगी और उसी बात को हम यहां पर आगे बढ़ाने जा रहे हैं तो तो मैं यहाँ पर इसको आगे लिख सकता हूं नेक्स्ट पॉइंट में पूरी कहानी जो है थीम वह हम पढ़ा के चल रहे हैं आप पर क्या पर एक्प्रेशन और क्वांटम मेकैनिक्स या फॉर्क या इन क्वांटम मेकैनिक्स को तो बेटर रहेगा इन क्वांटम मेकैनिक्स इस डेबलब्ड बाई और गिविन बाई शौदिंगर्ड को लिख शौदिंगर्स वेव इक्वेशन क्या नाम दिया गे इस एक्वेशन को स्रोडिंगर वेव इक्वेशन जो मैं बताने जा रहा हूं आपको यह रियल में पूरी क्वांटम मेकेनिक्स इस पर डिपेंडेंट है इसी लिए मैं इस इक्वेशन को हार्ट ओफ सकता हूँ जैसे अऔरे न्यूटर लॉफ मोसंस इस और क्लासिकल मैकेनिक्स क्या है इसके बना काम नहीं चलेगा अब यह एक्वेशन क्या है हम उसके प्र गष्वेशन को लिख लेते हैं फिर उसके बाद में अब आतना ज्यान रखना है और कॉस्टम मैकेनिक्स एक बहुत बड़ी ब्रांच एफिजिक्स की कई बार इसमें आप कई इन्वेस्टी पोस्ट ग्रेजिएशन MSC की डिग्री देती हैं कई लोग इसमें रिसर्च करते हैं तो आप समझ सकते हो कि हम यहां कि सब्सक्रा में एक इस एलेक्ट्रोन के इस प्लासीकल में जो मौडल को छोड़के क्वांटम मौडल में हम उपढ़ेंगे वह केमल पुछ इंफ्वर्मेसन पढ़ेंगे एक आइडिया पढ़ेंगे मतलब यह equation कहां से आया कैसे drive किया लिया यह हमें study नहीं करना है ना आपसे पूछा जाएगा ओके बिटाओ ना ही इस equation से हम drive करते हुए और बहुत सारी बाते जो निकलते आते हैं वो भी नहीं पढ़नी है वो आपके higher classes की बात है तो वो higher classes में अगर आप जाते हो कोई करता है तो वो इसकी study को वहां करेगा बट अभी हम यहाँ पर इतना जरूरी है वो यहाँ पर लिख लेते हैं एक information और वो क्या है equation यह एक सिंबल होता है जिसको आप लोग डेल बोल देता हूं मैं तो डेल स्क्वेयर यह एक्चल में सिंबल यूज किया आता है बैरी स्मॉल चेंज के लिए तो मैं आपने इसको बापस लिखता हूं आप मेरे साथ साथ देख सकते हो देल स्क्वेयर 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 स्क माइनस वी साई इस एक्वल टू जीरो आप समझ गये होंगे एक एक्विशन देखने में बड़ा ड्रावना सा लग रहा होगा आपको लेकिन आप इसे कहां से ड्राव हुआ यह आपको करने की जरूरत नहीं बट इसमें कुछ बेसिक बात है आपको जानना बहुत जरूरी है और वो क्या है वो देखें आप लोग यह यहाँ पर एक्स वाई और जैड एक्सिस हैं डैट इस हम किसी भी एक पॉइंट पर या उस पॉइंट से जो वेब बनेगी लेक्टरोन की फोब मनेंगे क्योंकि वेब नेचर लेके चलना है अब हमें उसमें बेज्चर भी होगी तो उसकी स्क्राविबिल्टी क्या है X by Z axis तीनों directions तो उसकी probability चेक करते हैं यहाँ पर जो M है वो mass of electron है H plant constant है E यहाँ पर total energy है electron की V यहाँ पर potential energy है लेकिन यहाँ पर एक symbol मैंने use किया हुआ है इसको मैं फिर बना रहा हूँ जान देना यह जो मैं symbol बनाया है इस तरह से साई इसका pronunciation साई होता है आप PSI करके तो P silent रहता है तो यह जो है बेटा इसको हम बोलते हैं वेव function क्या बोलते हैं और आपको यहाँ पर थोड़ा सा मैं समझा दूँ कि यह वेव function क्या है आपको थोड़ा सा clear हो जाए तो यहाँ पर वेव function जो है बेटा आप इसको resemble कर सकते हो amplitude of wave आप लोगोंने वेव पढ़ी हुई है आप जानतों गेव में amplitude क्या होता है बेटा किसी भी एक direction में maximum displacement उसको हम क्या बोलते है amplitude कितना जानते हो आप लोग यहाँ पर मैंटर वेव में मैंटर वेव का मतलब जो मैंटर से मिलके बनी है जिसमें मांस है जैसे इलेक्टरन मूब कर रहा है तो इलेक्टरन की वेव है तो ऐसी वेव के amplitude को हम यहाँ पर वेव function बोल देते हैं और सिंबल देते हैं साई ही तो आप समझ सकते हो यह एक ही बात आप इनको मानके चल सकते हो मतलब आप यह कह सकते हो रिष्टा वही सोच नहीं तो के मिटाओ तो यह मैटर में और इन मैटर में में हम amplitude की जगे पर वे फंक्शन यूज करते हैं वर्ड तर्म और इसे साई से रिप्रियंट करते हैं इस डैट क्लियर येश sound very good तो है मैं इसको आगे बढ़ा रहा हूं इस पार्ट करके जान देना पुझे बढ़ा दो यूजिये ब्लेर आसख करना हूं तो यूज्कि मुझे सउक्षिन को भी आगे बढ़ाना है है यहीं बढ़ाना है से सीन है कि इसको कर पाएंगे इसका कि ए से saja कर रहा हूं कि जिसमें आपको मैं स्एक बारे में थोड़ा सा एक बार और इंद के देता हूं बागी डिटेल्स ना बेर역 आगे पढ़ोगे लेकिन जितना भी केमिस्टी के लिए या इस एक्टम के कि इस ट्रक्चर को समझाने के लिए जितना जरूरी है उतना पार्ट आप पढ़ लेते हैं और उस पार्ट में मैं बापस से लिख रहा हूं ज्यान देना बेटा हो ने इसको यहां पर लिख देता हूं मैं यह जो पार्ट पूरा यज़ करता हूं मैं इस पूरे पार्ट की जगह पर एक mathematical operator यूज़ करता हूँ इसको solve करने के लिए और वो कैसे करता हूँ कि मैं sci common ले लूँगा और sci को जब मैं common लूँगा तो sci को मैं बाहर निकाल देता हूँ तो इस तरह से इन तीनों के लिए operator लिया गया और इससे नाम दिया गया लाप्लासियन ऑप्रेटर एक सैंटिस्ट के एकोर्डिंग मैट के कई को solve करने के लिए हम पुछ ऑपिस ऑपर बनाते हैं जीन हम बोलते हैं लाप्लासियन ऑपर यह अलग लग जगह पर अलग लग यूज होते हैं और इसको सिंबल दिया गया छोड़ा ज्यान से देखना समथिंग लाइक देश और यह इसका इसका यह इसका यूज कैसे करते हैं लाप्लासियन उपरेटर का इस नोट यूर बिजनेस राइट ना अभी आपको प्लस वन में इसका यूज नहीं करना है ना इसके क्वेस्चन्स ना और कुछ आपको सिंबल सभी याँ तो मैं इसको स्रोडिंगर को कैसे लिख सकता हूँ मैं इसे लिख सकता हूँ लाप्लासियन ऑपरेटर साई क्यों के इसमें से मैंने इन पार्ट को यहां पर बता दिया इसकी जगे पर मैंने क्या यूज किया है लाप्लासियन ऑपरेटर साई मैंने कॉमन ले लिया था साई बच गया प्लस वही 8 phi square M upon h square e minus v side यह एक नई form है इस equation कि तो आपको इस equation की क्यों forms पढ़नी है अभी आपको बस छोटी classes में इतना information आपको दिया जाता है और details higher classes में पढ़ाई जाती है तो अभी आपसे केवल इसकी information पूछी जाएगी इसकी अलग-अलग form पूछी आई है और इसके बाद में फिर इन दौनों में से भी common ले लिया क्या साई common लोगे तो पूरा पार्ट बच जाएगा पूरे बचे हुए पार्ट को फिर लोगों ने लिख दिया h k si is equal to e si को कुछ लोगों ने इस तरह से भी लिख दिया यहां पर जो h है कि इसको एक और सैंटिस्ट के नियम की बिसिस पर एक mathematical operator बनाया तो इसको नाम दिया गया हैमिल एच को नाम दिया गया है है मिल टोनियन ऑपरेटर तो बस आप से maximum ज्यादा ज्यादा यहां पर बस नाम पूछ सकता है इनके इस equation की अलग-अलग form पूछ सकता है तो यह आपको त्रिंग फॉर्म और स्रोडिंगर बेव इक्वेशन्स लापला से नॉक्टर के फॉर्म में और हैमिल्टेन ऑपरेटर के फॉर्म में कैसे इसको लिख सकते हैं और इस साई को इस वेशन्स को में एक बार और बना के दिखा दूब आपको डियाग्राम से तो आप इसमें और इस चीज़ को समझ जा हुए क्या कहना चाह रहा हूं में जैसा कि आप लोग जानते हो किसी भी वेप को जब हम सो करते हैं तो वो कहां तक मूग कर रहा है जैसे एक डायरेक्षं है वेबिकी परॉह कि एस डायरेक्षिट में बेड प्रॉपिड़ेटिर कर रही है क्या होत आप लेड़ सकते हो डर्वोग कर आप गेशन कि यह द्वियुक्त करने लिए इस तफ में प्लस और माइनस दोणनों डाक्शन में इसके एंप्रिट्यूट्स हो करूंगा आपको पता है कि जब परफैंडिकुलर असिलेशन एपार्टीकल's में इस डारेक्शन उप प्रफैंडिकुलर ऊसिलेशन के तो परफैंडिकुलर मैं सारह को जहां तक यह हुआ है उन सारे पॉइंट को अगर से मिला दूँ इस तरह से मुझे इस डींट सभण और उस समय मैं यहां पर मैंसby इप्रेज़ के निदेनगत इसको बोलते हैं मैं अपने बीश्मिक में पड़ा होगा मैं यहां पर इसको बोल देंगे वे फंक्शन साई कि इतनी पर चलियर हो गई कि बस अंतर इतना है कि अगर आप इस तरह में करते हो तो यह माइनस में लिया जाएगा और उदार लेते हो तो प्लस में कि मैक्सिमम डिस्प्रेश्मेंट क्या का जाता है यहां पर वे फंक्शन अपने से एंप्ली क्यूट का था इस जैट क्लियर बेटा यह सर्ट वेरी गुड जब इस स्रोडिंगर वे विप्टेशन को हाइड्रोजन के एटम पर एप्लाई किया गया तो कैसे किया गया या उसमें हमें क्या-क्या बाक्याब रखनी है वो पॉइंट समया पर कुछ आपको बताते हैं कि अगर इस स्रोडिंगर एक्पेशन को सॉल्ट किया जाए किसी इलेक्ट्रोन की कि एनर्जी इपुटेंचल एनर्जी वी मास और एच की वेल्यूज को पुट करते हुए तो जो साई की वेल्यू आए उन वेल्यूज में भी कुछ प्रॉपर्टी जोनी चाहिए जैसे वो वेल्यूज जो है वो कंटूनियस हो उन वेल्यूज का एक प्रॉपर कंटूनियस ओडर हो एक सिक्वेंस हो ये वेल्यूज आए वो आपकी फिक्स हो डेफिनिट हो एक वेल्यू हो उनकी इंडेफिनिट नहीं होगे कुछ भी लिद्दो यह ना जो भी value आए वो single value आए ऐसा नहीं हो किसाब इसकी value यह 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 हो सकती है चार possibility नहीं हो एक exact value हो और वो single value होए और इसकी जो probability है कि कहां तक हम इसको measure कर सकते हैं कहां तक यह value जा सकती है यह value इस plus direction में infinite तक जा सकती है और minus direction में भी यह infinite तक जा सकती है तो value यह कितनी हो सकती है साई की कि plus infinite से minus infinite तक सारे जितनी भी range है उस पूरी में ओके बैटाओ तो यह हम नहीं कर रहे हैं सॉल्व करना भी नहीं है बट हमसे वह यह तो पूछ सकता है कि यह जो value जहें साई की सॉल्व करने पर वो उसकी nature क्या होगी तो यह electron के बारे में हम बात करेंगे जब hydrogen atom में या किसी भी अगर में तो वह उसकी बारे में कुछ साई की वैल्यूस की करेक्टर्स होंगे जिनको उसे फॉल्व करना चाहिए है तो हम इन बातों करेंगे लिख लेते हैं कि फॉलूशन ओफ कि श्वाडिंगर इक्रेशन कि गिव्ज साई इससे हमें साई मिलता है कि गयाना और साई भी मिलता साई की बहुत सारी वैल्यूस मिलती हैं गिव्ज अ लॉट ओफ वैल्यूस ओफ साई कि गयाना विटाओ आउट आउट ओफ देम या आउट ओफ दीज दे असेप्टेवल वैल्यूस जिन वैल्यूस को मसेप्ट कर सकते हैं ऐसे पॉस्टेंस आपने मैस में 8, 9, 10 में की होंगे जब करते हैं तो एक्स की वैल्यूस दो आती है एक प्लस में एक माइनस में तो हम उसमें क्या करते हैं कि अगर वह एक्स को हमने वहाँ पर एज माना हुआ है किसी आदमी की और एक्स क्वाडिट एक्स की वैल्यू मैनस फाइव और प्लस टैन आती है तुम क्या बोलते हैं कि एज मैनस में तो हो नहीं सकती कि सो मैनस फाइव इस नौट ऐसेप्टेवल तो एज ऑफ प्लस टैन इए और आंसरम टैन लिखते आप एसे प्लस आपने किये विटा एट नाइन टैन्ट में मैं वेरी गूट सेम तिंग इस एएर इस एक प्लस को सॉल्व करने पर बहुत सारी वैल्यूज मिलती है साही की और उन में से हम केवल उनी वैल्यूज को असेप्ट करते हैं या उसी साही की वैल्यू को हम यहाँ पर मानेंगे या आप इसको पॉसिवल वैल्यू कह सकते हो कि साई की वेल्यू एक्चल में क्या पॉसिवल है बाकी वेल्यूस को नेग्लेक्ट कर देंगे तो असेटेवल और पैसिवल और पॉसिवल वेल्यूस और साई मस्ट है फॉलॉविं प्रॉपर्टी उन वॉल्यूस में कुछ फिक्स प्रॉपर्टी जोनी चाहिए बस उनी को मासेट करेंगे बाकियों को सेट नहीं करेंगे वह वेल्यूस हैं अभी मैंने बता दिया था आपको एक बार अब आपको लिख भी देता हूं एट क्लिए इता हूं अनिपन एट फॉड दिए लिए्टा और पिद्क्श वेलू आपको ऩुड nhân बpaperender देता हूं नहीं को से विले घ्ट्रों प्रिख, अजिए धश्ड प्राविर्टे अैए लाए और वी कें से मस्ट लाए फ्रॉम प्लस इंफनाइट तो माइनस इंफनाइट इस देट इहर मेटा सिर्फ इनी डैल्यूस का मजब करेंगे लेकिन अप पॉस्चन यह है कि हम इस एटम में इस साई को कैसे यूज करें कि हमें एक एटम की पिक्चर मिलना सू हो जाए ओके बेटा हो तो वो आपको यहां बता दू कि वो वेल्यूस के साई का फिजीकल मीनिंग क्या है साई जो है जिसको हमने क्या का अभी वेफ फंक्शन पर अभी वेफ फंक्शन किसका है बेटा of matter wave means उसकी wave है जो matter से मिलके बनी है matter क्या होता है having must occupying space ventilator wave के लिए है कि इतनी पिच्चे क्ली हो गई यहां पर mater wave किसकी करेंगे अब में attributes करेंगे है तो electron की झुकके बिटा तो वो है आपका of electron अभी वेफ फंक्शन किसका है बिटा electron का कि दूसा इंपोर्टेंग एंप्लीट्यूट का स्क्वायर डेता है बेटा इंटेंसिटी ओफ वेव और यहां पर इस एंप्लीट्यूट को जो हमने बेव संक्षन का है इसका जो इसफॉर होगा उसे हम इंटेंसिटी के बजा यहां पर गोल देंगे probability of finding an electron probability of finding an electron जिस electron की निकाला है उस एक्टन की probability in atom किसी भी atom में यह electron की किस-किस जगए पर मिलेगा उस जगए पर electron के मिलने की probability जो बताता है size square ओके विटाओ और किसी भी atom में अब यह मैं एक atom बना रहा हूं विटा किसी भी atom में nucleus के चारों तरब जो जगे हैं जा electron की probability हम check कर रहे हैं that is size square की value हम check करेंगे और यह cash check करेंगे size हम निकाल लेंगे starting equation से वो ऐसा करते हैं लोग और size square की value से वो बताते हैं उन जगों को नाम दिये जाते हैं तो इस atom के इसकी boundary से बाहर electron के मिलने की probability क्या होगी बेटा जीरो इसके बाहर तो electron नहीं मिलेगा ना कि बेटा एटम से बाहर electron के मिलने की probability जीरो होगी ना सब्सक्राइब का मतलब एटम से बाहर एटम की boundary से बाहर तो इन्हों ने यहां पर क्या गया नाम दे दिये इन्हों कि जहां पर साई स्वेर की वैल्यू एग्जेक्ट जीरो होती है वो दो ही जगह होंगी एटम से बाहर that is infinite पर या फिर एटम के अंदर बात होगी तो यह वैल्यू होगी nucleus में at nucleus within atom atom के अंदर nucleus एक ऐसी जगह है जहां पर electron के मिलने की probability that is size square की वैल्यू जीरो होती है तो अगर आप पूछ ले के size की वैल्यू कहां कहां जीरो होती है तो आप बताओगे nucleus पर और atom से बाहर is that clear yes sir yes sir जहां size square की वैल्यू है वो almost 95% और अबब होती है जिसको आप लोग maximum भी कह सकते हो तो मेरे बेटाओ वो कहां होती है वो होती है उस जगह को हम बोलते है और beetle क्या बोलते है atom के अंदर की वो जगह है जहां electron के मिलने की probability की value size की value आपको calculate नहीं करनी है बट आपको अगर कोई बता दे कि इस जगह पर size की value maximum है तो जगह को आप item के अंदर की उस जगह को क्या नाम दोगे और बाइटल बोलते हैं कुछ लोग आप और बीटल या और बाइटल ठीक है मिटाओ और अगर size की value ना 0 है ना maximum है लेकिन यह almost 0 है जिसको आप 0 कह सकते हो तो एक्टम के अंदर की वह जगह जहां size square की value 0 जहां एक्टम के अंदर तो है मट एक्टम के अंदर भी ऐसी जगह होती है कोच जहां पर वह particular item जिसके लिए value निकाली है वह electron उस जगह पर नहीं मिलता है या उसके मिलने की probability अल्मोस्ट 0 मिलती है कि उस जगह को हम बोलते हैं नोड क्या बोलते हो जगह को विटा कि वोलो विटाओ तो इसका मतला नए इस नए मॉडल के एक्टम मेकेनिकल मॉडल के एक्टम के अंदर आप की जगह हो गई एक नुकलियास एक नोड एक और्बिटल अब इनके बारे में डिटेल्ट स्टिडी हम लोग next class में करेंगे अब तक के लिए बबाए टेक के अर थैंक यू जर थैंक यू सर्ट थैंक यू सर्ट थैंक यू सर्ट थैंक यू सर्ट वेलकम